बिग बॉस सीजन 18, 6 अक्टूबर से शुरू हो चुका है। ऐसे में घर में निया शर्मा, शिल्पा शिरोट कर समेट कई सितारों ने बिग बॉस के घर में अपनी जगा कन्फरम कर ली है। शो प्रेमियर काफी मज़ेदार रहा है, साथ ही साथ शो ने आते ही तहल का मचा दिया है। बिग बॉस के इतिहास में कंटेस्टन्स के बीच एक से बढ़कर एक लड़ाई जगड़े होते देखने को मिले हैं। सलमान खांटी होस्टिंग ने भी इस शो को हर साल नई उचाईयों तक पहुच रहा है। उनकी मजाकिय और गंभी दोनों ही अंदास की होस्टिंग वेवर्स को खूब भाती है। शोशल मीडिया पर भी बिग बॉस ट्रेंट करता है जिससे उसकी चर्चा और भी बढ़ जाती है। इसके अलावा बिग बॉस का फॉर्माट कॉंट्रोवर्सी से भरा होता है जिससे हमेशा सुर्खियों में बना रहता है। हर सीजन में नए नए ट्विस्ट और टास्ट शो को और दिल्चस्प बनाते हैं। चाहे वो आम जनता हो या सेलिब्रिटीज बिग बॉस के दर्शक हर उम्र के होते हैं। यही कारण है कि ये शो भारत में सबसे लंबे समय तक चलने वाले रियालिटी शोज में से एक बन चुका है। लेकिन अब इस शो में खुले आम धमकी मिलने लग गई है। बिग बॉस 18 के हालिया एपिसोड में बिजेपी नीता तजंदर पाल सिंग बग्गा को रजद दलाल ने खुले आम धमकी दी है। आपको बता दें कि दोनों के बीच एक पुरानी बात को लेकर बह बात किया। वही शो शुरू हुए अभी एक हफता भी नहीं बीता और दो कंटेस्टेंस के भी जुबानी जंग शुरू हो गई। बिग बॉस शो ड्रामे कंटेस्टेंस के आपसी जगडे और एक दूसरे को दीचाने वाली धमकी को लेकर काफी लंबे समय से बज बना हु हुआ है। वही बिग बॉस शुरू ही दिन इसकी जलक देखने को मिल गए। यहां दो तगडी कंटेस्टेंस तजंदर पाल सिंगबगगा और रजत दलाल के बीच जबरदस्त बहस होते देखने को मिली। दोनों के बीच जुबानी जंग इसकदर बढ़ गई कि रजत ने तजंदर को मारने की धमकी दे डाली। बिग बॉस अठारा का प्रोमो सामने आया है। इसमें तजंदर और रजत एक दूसरे से बात करते हुए देखे जा सकते हैं। दोनों के बीच पुरानी बाइक कॉंट्रोवर्सी को लेकर बहस छिड़ गई। दरसल कुछ वक्त पहल तजंदर ने रजत पर बाइक वाले को ठोकर मारने का आरोप लगाया। फिर रजत ने कहा कि पूरे इंडिया ने वो वीडियो देखा है कि उन्होंने बाइक वाले को गिरते देखा। इसके जवाब में तजंदर ने कहा हाँ मैंने देखा। तजंदर की बात सुनते ही तू मैं में और बढ़ गई अब देखना ये है कि लडाई इस पूरे सीजन में क्या-क्या रंग लेके आती है खेर लडाईयां जितने भी हो विवर्स को इस सीजन में भी बहुत मजा आने वाला है आप देख रहे हैं सौगंध टीवी सौगंध वतन की